I gave you my heart.
Hello everyone, मैं हूँ रिया और स्वागत है आप सभी का मेरी YouTube channel fashion mantra with Riya में। तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Corduroy फैब्रिक का टेक्सचर क्रिएट करना। कैसे हम Corduroy फैब्रिक को जो है इलस्ट्रेट करते हैं, कौन सी बातों का है जिनको हमको ध्यान रखना है और कौन सी ऐसी चीज़ें जो हमें नहीं करनी है। सो चलिए बिना किसी देरी के हमारे आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो, अगर आप चैनल पे first time आए हैं तो देर किस बात की कर रहे हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल हिट कर लीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको और आप मेरा हर नया वीडियो देख सकें सबसे पहले। सो, जो हमारा Corduroy फैब्रिक होता है, अगर आपने इमेज में देखा ही आपको समझ में आ ही रहा होगा कि Corduroy फैब्रिक जो है वो किस तरह से लुक अपना क्रिएट करता है। तो यहाँ पर हम लेंगे ये ब्रश जिसका टिप जो है वो इस तरह से है और इस तरह से हम इस ब्रश को उल्टा करेंगे। मैंने यहाँ पे ब्रश लिया है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं और इस तरह से जो है स्ट्रेट लाइन यहाँ पर आपको ड्रॉ करनी है। जैसे डेनिम का जब हम लुक क्रिएट कर रहे थे तो हमने डायगोनल लाइन क्रिएट की थी, बट यहाँ पर हम Corduroy फैब्रिक का जो है वो इफेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हम इस तरह से कोई भी मोटी सी चीज़ लेकर, यानी कि जिसका पॉइंट जो हो थोड़ा सा मोटा हो, उससे हम इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। सो, ऐसे ही स्ट्रेट लाइन हमको ड्रॉ करते जाना है पूरे ब्लॉक में या जो भी एरिया जहाँ पे भी आप Corduroy फैब्रिक का इफेक्ट क्रिएट करने वाले हैं वहाँ पर इस तरह की लाइंस जो है वो आपको इक्वली बना लेनी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरा जो है ब्लॉक अपना लाइन से फिल कर लिया है। सो इसी तरह से आपको भी करना है और जब भी आप इसको करेंगे तो आपका प्रेशर जो है पॉइंटेड चीज़ पर बहुत ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि आपका जितना अच्छा प्रेशर होगा उतना ही अच्छा आपका इम्प्रेशन बनेगा पेपर पे, और पेपर पे इम्प्रेशन अच्छा बनेगा तो आपका टेक्सचर भी जो है वो उभर के आएगा। सो यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर का यूज़ किया है और इस कलर को मैं इस तरह से फिल कर रही हूँ। और जैसा कि कलर को फिल करते ही आप देख सकते हैं पेपर पे कलर जो है वो कितने उभर कर आ रहा है, यानी जो टेक्सचर जो है वो कितने उभर के आ रहा है। सो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा है टेक्सचर जो इसमें बन रहा है। सो ऐसे ही आपको इवनली लाइंस ड्रॉ करनी है। सो बस आपको भी थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखना है, लाइक जब भी आप इम्प्रेशन बनाएं इक्वली लाइंस जो है वो ड्रॉ करें और थोड़ा सा प्रेशर जो है उस पर बनाएं, जो भी चीज़ आप इसको लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज़ कर रहे हैं।
सो इस तरह से इसमें कलर फिलिंग करेंगे और इसमें बीच में जो है वो एकदम लाइट शेड रखेंगे और हमारे कॉर्नर्स पे जो है वो हम डार्क शेड रखेंगे। एक तरह का वेलवेट का लुक जो है वो इसमें क्रिएट होता है। जैसे कि वेलवेट फैब्रिक हमारी बहुत ही सॉफ्ट एंड शाइनी और थोड़ा सा थिक टेक्सचर होता है उसका। तो सेम एज इट इज़ जो है वो Corduroy फैब्रिक में भी होता है। और Corduroy फैब्रिक के आपके डेनिम्स बहुत ज़्यादा बनते हैं, जैकेट बनते हैं, बच्चों की डंगरी बनती हैं और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो Corduroy फैब्रिक से बनती हैं। सो इसी तरह से आपको इसको हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली फिल कर लेना है, बट आपको इसका मीडियम यानी कि जो मिड शेड है वो आपको लाइट रखना है और साइड साइड्स पर आपको इसका डार्क शेड जो है वो यूज़ करना है। अगर आपको स्टिल कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। और इसी तरह से जो है आप अपना वर्क कंप्लीट करके मुझे इंस्टाग्राम पर भी भेज सकते हैं। सो, आज की इस क्लास में हम लोगों ने सीखा है Corduroy फैब्रिक को बनाना और ये इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए आप भी बनाएं और आपको कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जो तरीका मैंने आपको बताया ये बहुत ही सिंपल और इजी वे है। बस आपको Pencil प्रेशर का थोड़ा सा ध्यान रखना है और अपनी जो फिलिंग जो है वो बहुत ही अच्छे से करनी है। सो, यहाँ पर एक बेस जो होता है वो मैंने कंप्लीट कर लिया और अब इसको जो है डार्क एंड लाइट शेड जो है वो दोनों शेड आपको क्रिएट करते हुए इसको जो है बहुत ही अच्छा लुक देना है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा जो Corduroy फैब्रिक का टेक्सचर जो है वो क्रिएट हो जाएगा। सो, मिलती हूँ आपसे कल की क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye and do not forget like, share, subscribe and comment. And still you have any doubt, question, query, you can ask me on Instagram. Thanks for watching. और यहाँ पर आपको एक चीज़ और करनी है, आपको अपनी फिंगर को जो है वो थंब से इस तरह से रब करना है और फिर उस फिंगर को जो है प्रेशरली आपको इस पेपर पे इस तरह से मूव करना है। तो इससे क्या होगा कि जो आपकी शेडिंग है वो मर्ज हो जाएगी और इसे बहुत ही अच्छे से करना होता है ताकि आपका पेपर जो है उस पर कुछ ज़्यादा इफ़ेक्ट ना पड़े या आपका पेपर जो है वो टेयर ना हो जाए। सो इसी तरह से आप भी इस, अगर इसमें मर्जिंग करना चाहते हैं तो अपने फिंगर्स टिप की हेल्प से इसकी मर्जिंग कर सकते हैं। सो, ये ट्रिक उन बच्चों के लिए जो वीडियो एंड तक देखते हैं बिना स्किप किए, जैसा कि आपने अभी तक देखा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फाइनल लुक जो है हमारे Corduroy फैब्रिक का कितना प्यारा आया है।